कि नमस्कार दोस्तों पुझा डिजाएंसन स्टिचिंग में आपका स्वागत है आज हम ब्लाउज 4 टक्स की कटिंग इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं 46 साइज का यह हमारा ब्लाउज है हैवी साइज का ब्लाउज है इसको मैंने सरल तरीके से पूरे वीडियो में इसकी बताईए तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें मेरे चैनल को सस्क्राइब करें तो देखिए सबसे पहले हम कपड़े को इस तरीके से निचे से बराबर कर लेंगे डबल फोल्ड में मेरा ये कपड़ा है फोल्डिंग साइड मेरी साइड है टोटल लंबाई पर अब शोल्डर के यहाँ पर हमें एक स्ट्रेट लाइन ड्रो करनी है ये देखिए स्ट्रेट लाइन में यहाँ पर ड्रो कर लेती हूँ और ये देखिए चैंज मैंने यहाँ पर शोल्डर रखें और साड़े चैंज पर हमने यहाँ पर आर्मोल की जो लंबाई है वो मैं यहाँ रखने वाली हूँ दो जगा आप चैंज पर निशान लगा कर इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रो करें साड़े चैंज पर मैंने आर्मोल ड्रो किया है अब हम स्लाइन को बिल्कुल स्ट्रेट कर देंगे अब सीने का चौथा बाग हमें यहाँ लेना है तो साड़े ग्यारा इंच मैं यहाँ पर रखने वाली हूँ यह देखिए बैक साड़े हम स्टार्टिंग में सबसे पहले हम बैक साड़े यहाँ पर काट रहें यह देखिए साड़े ग्यार इंच पर मैंने निशान लगा है और डेड इंच हम सिलाई मार्जिन पर निशान लगा रहे हैं नीचे से कमर हमारी जो है चमवाली सिंच है तो चमवाली इंच का चौथा बाग 11 होता है तो 11 में एक इंच बैक साड़ में हम टक्स लगाएंगे यह देखिए उसके लिए है तो मैं यहाँ पर बारा इंच पर निशान लगा लूँगी नीचे कमर के लिए और गेड़ इंच एक्स्टरा रहएगा हमारा और ये दोनों लाइनों को इस तरीके से स्ट्रेट ड्रो कर देंगे आर मॉल की गोलाई के लिए मैं यहाँ पर दो इंच पर गोलाई दूँगी क्योंकि हमारा हैवी साइज है अगर हम 1.5 इंच पर देंगे तो बैक साइड से ये खिचेगा इसलिए मैंने 2 इंच पर यहाँ पर गोलाई दिये ध़ाई इंच पर नेक की चौड़ाई पर निशान लगाए यह देखी, 8 इंच पर मैं यहाँ पर नेक की लंबाय पर निशान लगा रही हूँ 3 इंच पर नीचे निशान लगा कर एक बॉक्स ड्रो कर लेंगे बॉक्स पर हमें round neck लगाना है तो यह round neck की safe मैंने यहाँ पर ड्रो कर दिये आप अपने according कोई भी safe यहाँ पर ले सकते हैं half inch का मैंने shoulder down किया है neck की side ताकि shoulder हमारे कंदे गिरने की problem ना हो tux point पर मैंने 12 inch पर निशान लगा है यह देखिए और back side में हमें एक inch की dart इस तरीके से लगा लेनी है और इस पर हम cut लगा लेंगे जो दोनों side हमें same marking में आसानी रहे यह हमारा back side हो गया back side को मैं इसी पर marking पर cutting कर लूँगी नीचे से बराबर करते हुए यह देखिए same marking पर cutting हम back side की कर लेंगे दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe करें वीडियो को like share जरूर करें यह back side हमारा cut चुका है अब यह देखिए front side के लिए मैंने open side अपनी तरफ रखी हुई है यह मेरा कपड़ा बिनास्तर का रूबिया का है इस पर मैं एक मिटर यह कपड़ा है हमारा उस पर हम blouse की 46 की cutting कर रहे है तो यह देखिए उपर हम इस तरीके से एक सीधी line ड्रो कर लेंगे shoulder के लिए front part के लिए और यह देखिए यह पट्टी की side हमें पाव inch की सीधी straight line ड्रो करनी है हुकाई पट्टी के लिए हमें यह margin रखा है अब यह देखिए 6 inch मैं shoulder पर निशान लगा लूँगी दो जगे दो जगे लगाने से हमारी बिल्गुल straight line आती है यह 6 inch पर हम इस तरीके से आर्मोल का निशान लगा लेंगी back side में मैंने यहाँ पर 11 inch लिया था front पर हमें 12 लेना है क्योंकि front में आर्मोल में हमें एक dart डालते है 4 टक्स में उसमें हमारा half inch कपड़ा चला जाता है इसलिए हमें यहाँ पर half inch extra लेना है अंदर की side यह देखी मैंने half inch पर निशान लगाया है front part में हम अंदर की side half inch ज्यादा लेके इस तरीके से गुलाई देते है तो मैंने 7 inch पर यह गुलाई दिये normal हम यहाँ पर एक inch पर देते है डाई inch पर neck को ड्रो करके front side में यह front side का neck भी हमने ड्रो कर लिया यह half inch shoulder down कर लिये जैसे हमने back side में किये थे अब यह देखी मैं tux point पर निशान लगाऊंगी तो 12 inch पर हमारा tux point है उपर से half inch छोड़ देना है और 3 inch के लिए यह देखी जो main dart होती है four tux की उसमे मैंने 3 inch पर निशान लगाया है ड्राइस से 3 inch अमिया लगाते है heavy size है इसलिए मैंने 3 inch पर निशान लगाया है दोनों पर सीधी line ड्रो कर देंगे और 4 inch ही देखिए मैंने यहां से 4 inch पर मैं निशान लगा रही हूँ normal size में 3 से 3.5 inch लगाते हैं इस तरीक से बीच में line draw करके half half divide हमें कर देना है 1.5 inch की यह मैंने dart लगाई है अब यह dart की center में 2 inch इदर और 2 inch इदर रखना है और यहां से 2.5 inch पर हमें चारों टक्स draw कर लेनी है इस टक्स को हमें 3rd draw करना है यह देखिए इस तरीक से 4 टक्स हमारी लग चुकी है कमर हमारी चम्वाली स्थी और 1.5 inch यह हमने जो main dart रखी है उसके लिए है तो उसका कपड़ा extra लेना है हमें और 1.5 inch हमें यहां पर slime margin रखना है इस तरीके से total margin हमें complete करनी है यह देखिए यह थोड़ा सा मैं यहां पर निशान लगा रही हूं कर्व में ताकि यहां पर हम belt joint करेंगे तो अच्छी fitting आए और वो side में हमारा लटके न यह देखिए इस तरीके से belt का मैंने 1 inch पर निशान लगा लिया है अब इसी पर हम cutting कर लेंगे दोनों पट्टियों को बराबर बराबर रखें छोटी बड़ी नारे यह देखिए front part के जो दोनों पार्ट्स है एक साथ इस तरीके से cutting हो जाएंगे बहुत आसान तरीका है और इससे fitting भी बहुत अच्छी आती है अब यह देखिए हमें जो टक्स डाली है उनकी मार्किंग को थोड़ा डार करना है चौक से और इसी पर हम जो दूसरा पार्ट है उसको अच्छे से सेट कर देंगे बिल्कुल बराबर में इसमें क्योंकि दोनों इस तरीके से मार्किंग हमारी एक जैसी आती है कोई भी डिफ्रेंस नहीं होता इस तरीके से थप थपाने से इधर भी हमारी उबर के आ गई है और इन पर हम डायक निशान लगा लेंगे ये देखिए फ्रंट पार्ट हमारे दोनों कट चुके हैं अब हमें बैल्ट की और बाजू की कटिंग करने ये मेरा कपड़ा बचाया हम इसमें सबसे पहले बाजू काटने वाले ये देखिए डबल फोल्ड है इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे बाजू के लिए ये देखिए दस इंच पर मैं यहां पर निशान लगा रहे हूँ फोल्डिंग में और जो सिलाई में जायागा टोटल में दस इंच पर निशान लगा रहे हूँ आठ इंच के हमारे बाजू यहां पर रेडिय हो जाएंगी अब एक सीधी लाइन यहाँ पर ड्रो कर देंगे और तीन इंच का जुकाव हम यहाँ पर देंगे स्लीव पर और एक सीधी लाइन ड्रो कर देंगे आर मोल के पॉइंट के लिए अब देखिए हमें बैक साइड लेना है बैक साइड में हमें आर मोल मेजर करना है किकल मारा यहां से गुमाते हुए उपर से सिल्लाइ इंच मार्जिन के लिए मुझे इसमें आगे कपड़ा जोड़ना पड़ेगा तो वह मैं जो एक्ष्टा कपड़ा निकलेगा उससे यहां पर जोड़ दूंगी साड़े साथ इंच हमारी जो गोलाई है बाजू की उस पर मैंने मार्किंग कर दिये और इसी पर हमें कटिंग कर लेनी है यह आर मुल फ्रंट में हम इस तरीके से कटिंग कर देंगे मैं अब भी नहीं करूंगी जब मैं सलाई इसको स्टिच करूंगी तब ही मैं यह कटिंग करती हूं अब यह हमारा कपड़ा बचा है जो तीनों पार्ट है अब हम बचे हुए कपड़े से उपर से जो फ जो नीचे का बैल्ट है फो टक्स में नीचे जो हमारा बैल्ट लगेगा उसकी में कटिंग करूंगी देखिए यह हमारी पट्टी डबल फोल में बची हुए तो हम इसको ऐसे रखते हुए निशान लगा लेंगे यह देखिए बराबर से टोटल एक बड़ आप नाप भी लें ताकि छोटा बड़ा नारे बैल्ट लगाते वक यह देखिए यह हमारा इसमें बैल्ट निकल जाएगा बैल्ट में साइड में थोड़ा सा कपड़ा जोइन्ट होगा जो अंदर की साइड हमारा चला जाएगा तो जो साइड में जो कपड़ा है यह देखिए यह साइड में जो कपड़ा निकला है उसको मैं यहां साइड में जोड़ लूँगे और पिन से हम यहाँ पर लगा देंगे ताकि यह कपड़े हमारे छोटे छोटे इधर उदर ना आ रहे तो इस तरीके से फ्रंट में बेल्ट की में हमारी कटिंग हो चुकी है अब थोड़ा हमारा कपड़ा बीच का बचा हुआ है इसमें हम पाइपिन के लिए तिरची पटिया निकालेंगे यह देखिए डेड डेड इंच की मैं यहां पर पट्टिया निकालूंगी इस तरीके से डेड डेड इंच पर निशान लगाते हुए यह तरीके पट्टिया हमारी पाइपिन के लिए भी इसमें से निकलाएंगी इस तरीके से हम पायत तिर्शी पट्टियों की पी कटिंग आपर कर लेंगे ब्लाउज की लगवा कम्प्लीट कटिंग हमारी आपर हो चुकी है सरल तरीके से मैंने मेरा फुल जो कटिंग है इसमें पूरी आपको अच्छे से समझाईए तो प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसके लिए लाइक शेर जरूर करें तो यह देखिए कम्प्लीट हो चुकी हमारी तो वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक शेर करें थैंक्यू फर वाचिंग